असलाम अलेकूम and a very warm welcome to Dr. Nashiva Salman's SkinSolutions आज जब हम बात करेंगे तो हम हाथ और पाउं जो हैं उनके उपर बात करेंगे हाथ और पाउं जो हैं वो भी आपकी skin जो फेस की skin होती हैं या आपके बाल होते हैं उसी तरह से weather के हिसाब से changes भी show करते हैं खराब भी होते हैं और उनको care भी चाहिए होती है अब जब हम बात कर रहे हैं वो ये बात कर रहे हैं जब गर्मिया आती हैं तो आपके जो पाओं और हाथ हैं वो आपको ज्यादा tan feel होते हैं आपको लगता है कि ज्यादा इनका color जो है या इनकी रंगत खराब होती जारी है जो लोग driving करते हैं या जिनका काम बाहर है उनके भी उनको खराब लगते हैं और जो घर में होते हैं और काम करते हैं उनके भी उनको अपने हाथ और पाउं जो हैं तो ऐसा नहीं होगा, यह जो एक्सपोजड एरिया जैसे आपके पाओं हैं यह आपके हाथ हैं यह फिर आपको पहले से ज्यादा ड्राइ लगेंगे, comparatively even सर्दियों से भी ज्यादा ड्राइ लग सकते हैं, तो आपने इसके लिए क्या करना है, एक तो यह कि जो संब्लॉक्स ह बहुत जादा नहीं है बाहर का, तो फिर आप संब्लॉक्स नहीं भी लगाते हैं, तो खाली मॉइस्टराइज जरूर करेंगे, प्लस रात को यूज करने वाली ऐसी क्रींज, ऐसी मोडालिटी होती हैं, स्पिसिफिकली फॉर हैं जो हम पिशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं, तो आप एक ही चीज मॉर्निंग में लगाते हैं, जस्ट लाइक अ सिंपल लोशन और वो आपके दो तीन इशूस जो है, वो उसको कवर करता है, फिर हम आजाते हैं कि यह सब कुछ आप कर रहे हैं गर में, लेकिन आपके हाथ-पाँ ज्यादा खराब हो गए हैं, या पिर आपको ऐसा लगता है, कि चीजें यूज करने के बावजूद इतने अच्छे या इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आरा हैं, तो फिर आपने क्या करना है, दाट इस टाइम जिसमें आप हमारे पास आएंगे, जब आप हमारे पास आएंगे, तो हमारे पास आपके तो हम खाली नकल्स का ट्रीटमेंट कर देते हैं क्योंकि नकल्स ऐसी जगह है जहां पिग्मेंट मी पड़ा होता है और वहां पर स्किन भी थिक होती है जब वह वह ट्रीटमेंट कर देंगे तो जो आप घर में चीजें लगाते हैं वो भी अंदर अबसॉफ होना शुरू हो और उसके इलावा उसका अपना रिजल्ट जो है वो भी उसमें एड हो जाएगा तो आपको लगे का कि यह पहले से बेतर होते जा रहे हैं और पहले से अच्छे फील हो रहे हैं उसी तरह से अगर आपके नकल्स डाक नहीं है लेकिन आपके हाथ-पाउँ वैसे बहुत ज्य हो जाती है पिर आप उसको घर में आसानी से मेंटेन कर सकते हैं इस सारी की सारी चीजें ऐसी हैं जो कि ज्यादा तर एक्सपोज रहती हैं हाथ-पाउँ आपकी नेक आपकी आपका फेस जिसकी वजह से इनके उपर जो मौसम के असरात होते हैं वो हमेशा ज्यादा होंगे आपकी कवर्ड स्केन होती है वो इस तरह से आपको शो नहीं करेगी चेंजेज या वेदर से रिलेटिट मौसम से रिलेटिट चेंजेज शो नहीं करेगी हर चीज केर मांगती है ख्याल मांगती है जिस चीज का ख्याल नहीं रहेगी वो भी पर आपका ख्याल नहीं रहेग जादा extreme dry skin होती है हाथों की उसमें फिर हम मीजो थेरपी करते हैं मीजो थेरपी यानि के injection होता है जिसको हम लगाते हैं उसकी विजा से skin जो है वो water एक और चीज जो के important है कि हम हाथ किस चीज से दोते हैं अगर आपके हाथ दोने वाली चीज जो है वह एंटी बिक्टीरियल है तो भी आपके हाथ जादा dry होंगे बहुत जादा या हाइडरेशन को रिटेन रखने वाली होती हैं फिर आपने वो moisturisers use करने हैं normal moisturisers जो है उस पे काम नहीं करते हैं और हम आपको हाथ होने के लिए भी different तरह के bars दे देते हैं जो के moisture को loose नहीं होने देते सकिन से लेकिन आप हाथ दो सकते हैं उसमें कोई परेशानी नहीं है और फिर आपकी skin जो है वो इतनी dry होती ही नहीं है जब वो इतनी dry नहीं होती ही तो वो कम crinkly या कम wrinkles वाली शो होगी प्लस यह होगा कि वो जादा देट तक आपकी moistur जो है वो रिटेन रख सकती है बाली वोगे कर दो होगी जो हो है लादी जो है जो है टो है झाल कि भीणक दपनार अपकी झूल कि जो है है जो है दो अचला कि टूँ समय प्लस प्लस आपकी